क्या आप कमजोरी, थाकान, एनिमिया, खून की कमी, कैलसियम की कमी, वजन का बढ़ना, बालों की समस्या, इसकीन जैसी समस्या, प्लेटलेट्स, इत्याज समस्याओं से पहरसान हैं, तो आज का वीडियो आपके लिए बेहदी जरूरी है, दोस्तों वीडियो को अन्त तक जर आपको स्वास्त, खान, पान, और फिटनर से जुड़ी मातपूर जानकारियां लेकर आते हैं, दोस्तों आज का वीडियो वेहदी खास है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं, एक ऐसे ड्राइब फुट के बारे में, जो आपके स्वास्त को कई गुना लाव पुचा सकता है, जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं पिस्ता की, पिस्ता न क्यों स्वाद में लाजबावनता है, बलकि हमारी सिहत के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है, आज हम आपको बताएंगे पिस्ता खाने के बंदर बेहतरीन फायदों के बारे में, दोस्तों आज हम जानेंगे क यह चोटा सा ड्राइफूड आपकी सिहत को कैसे बदल सकता है, तो चलिए सुरू करते हैं, दोस्तों अब हम जानते हैं पिस्ता में पाये जाने वाले पूसक तत्तों के बारे में, दोस्तों पिस्ता ही एक स्वाधिस्ट और पोश्टिक ड्राइफूड है, जिसे लोग अपन खाने की 15 बड़े फायदों की बारे में नमबर बन पिस्ता दिल की स्वास्त के लिए वियत फायरे मन माना जाता है दोस्तों पिस्ता में पिस्ता को अनिवायर रूप से सामिल करना चाहिए ताकि हम हमेशा स्वस्त और फिट बने रहें नमबर टू पिस्ता वजन को नियतित कने में मदद करता है दोस्तों पिस्ता में कैलोरी की मातरा कम होती है लेकिन फायवर और रूटीन की उच मातरा इसमें पाई जाती है यदि हम पिस्ता का सेवन करते हैं तो हम अपनी लाइफ इस्टाइल में ओवर डायटिंग जैसी समस्या से बच सकते हैं क्योंकि यह आपके पीट को लबे समय तक भरा हुगा महसूस होने देता है जिससे आपको बार बार भूग नहीं लगने देता है यदि आप इसका नियमित रूप से सेवन करते हैं तो आपके बचन को गाटाने में मदद कर सकता है नमबर त्री पिस्ता इमिनिटी बुस्तर के रूप में काम करता है दोस्तों यदि आपकी रूप प्रतिरोधक चमता कम है या आप हमेशा बीमार रहते हैं या आप अस्वस्त अपने आपको मसूस करते हैं तो पिस्ता आपके लिए एक बहतर भी कल्ब है क्योंकि पिस्ता में विटामिन B6 भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो हमारे सरीर की इमिनिटी यानि रोग प्रतिरोधक चमता को बढ़ाने में अहम भूमकन आता है यह सरीर की रोग प्रतिल दग चमता को बढ़ाता है साथ ही साथ हमारे सरीर में कई सारी विबारियों से लड़ने में मदद करता है यदि आप इसका नेमित रूप से सेवन करते हैं तो निश्ची तोर पर आपके सरीर की रोख प्रतिल धक छमता बहतर होगी और आप सारी विबारियों से बच सकते हैं नमबर फोर पिस्ता आँखों की रोशने के लिए बेहत लाब खारी होता है दोस्तों यदि आप आँखों की समस्या से परिशान हो रहे हैं तो घबराइए नहीं पिस्ता आपके लिए एक बहतर विकल्प है आप अपनी डॉक्टर की सला से अपनी आहार में पिस्ता का सेवन कर सकते हैं क्योंकि पिस्ता में लिटीन और जी एकस्थीन नामक एंटी आक्सिडेंट पाय जाते हैं जो आँख की सेहत के लिए बेहतरी माने जाते हैं साथी साथ इसमें पाय जाने वाले एंटी आक्सिडेंट आपकी आँखों को दूप से होने वाली हानियों से बचाता है साथ ही साथ उम्र से संबंदित आँखों की बिमारियों को होने वाले खत्रे में भी मदद करता है यदि आप पिस्ते का सेवन नियमित रूप से करते हैं तो निस्टी चौब पर आप अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ा सकते हैं नमबर फाइब पिस्ता बलड सुगर लेवल को नियर्तित करता है दोस्तों पिस्ता का ग्लाइमेसिक इंडेक्स बहुत कम होता है जिसे यह बलड सुगर लेवल को नियर्तित करने में मदद करता है खास करिया diabetes के patient के लिए बहुत ही फायदे मन माना जाता है यदि आप diabetes के patient हैं तो अपने आहार में पिष्टे का सेवन अनिवार रूप से करें साथ ही साथ यदि किसी भी प्रकार की समस्या हो रही हो तो डाक्टर की अनुमती से ही इसे करना चाहिए पिष्टा हमारे पाचन तंद को बहतर बनाता है यदि आप gas, acidity, cabbage, बदहजमी यदि इत्याज समस्याओं से परिशान है तो घवराइए नहीं पिष्टा आपके लिए एक बहतर बिकलब है क्योंकि पिष्टा में फाइवर की भरपूर मातरफ आई जाती है जो पाचन तंद को दुरूस्त करने में मदद करता है साथी साथ यह आपकी आदों को स्वस्त बनाये रखता है और कप जैसी समस्याओं से रहा दिलाता है आप अपनी आहार में पिष्टे का सेवन अगर करती है तो पाचन समंदी समस्याओं से आप निजात पासकते हैं पिष्टा ब्लट प्रेसर को नियंतरित करने में मदद करता है पिष्टा में पोटेसियम अच्छी मातरा में पाय जाता है जो हमारे ब्लट प्रेसर को नियंतरित करने में मदद करता है क्योंकि potassium blood pressure को समाने रखने में साथे साथ high blood pressure से बचाने में मदद करता है यदि आप इसे अपने आहार में सेवन कर रहे हैं तो निश्ची तोब पर आपका blood pressure नियंतरित रहेगा नमबर 8 पिस्ता तवचा के लिए रामबाण है दोस्तों पिस्ता में vitamin E भरपूर मातरा में पाई जाती है यदि आपकी तवचा रुकी है या आपके तवचा में किसी प्रकार के समस्या है जैसे की चाई, मुहासा, केल इत्या समस्या सिर्या परशान है तो पिस्ता आपके लिए एक बहतर विकल्ब है vitamin E से भरपूर होता है साथी साथ इसमें एक सक्तिसाली antioxidant गुड पाया जाता है जो आपकी तवचा को नमी प्रदान करता है साथी साथ उम्र बढ़ने की संकेत को कम करने में भी यह मदद करता है जिससे आप हमेशा जमान दिखते हैं जिए आप अपने तवचा को चमकदार बनाया रखना चाहते हैं तो पिस्ता अपने आहार में अनिवायर रूप से सामिल करें साथी साथ यह आपके कई सारे स्वास्त लाब को भी मेतर बनाता है नमबर नाइन बालों का गिरना बालों में डेंडरप इत्याद समस्याएं इससे दूर होती है क्योंकि पिस्ता में बायोटी नामक तत्त पाय जाता है जो बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है साथी साथ हमारे बालों को जड़ने से भी रोकता है जिसे हमारे बाल घनी और चमकदार साथिसा स्वस्त मसूस होते हैं दोस्तों लगबग हर सारे ड्राइफूड हमारे तनाओ को कम करते हैं लेकिन पिस्ता उन्में से एक बहतर है क्योंकि इसमें एंटी आक्सिडेंट और बिटामिन बेसिक्स भरभूर मातरा में पाये जाता है जो हमारे मानचिक तनाओ को कम करने में मदद करता है साथी साथ यह हमारे मस्तिस की नसों को सांध करने में मदद करता है जिससे हमारा मूड बहतर रहता है और हमें चिटशिडापन या आलाज जैसी समस्या नहीं मसूस होती है यदि अपनी आहार में आप पिस्टे का सेवन करते हैं तो आप निस्टी तोपर मानसिक तनाव जैसी समस्या से निजात पाश रखते हैं नमबर 11 पिस्टा कैंसर जैसी बिमारियों में बचाव करता है नमबर 12 पिस्टा हड्डियों को मजबूत बनाता है दोस्तों पिस्ता में केलसियम, पोटेलसियम और फासफोरस भरपूर मातरा में पाया जाता है जो हमारे हडियों को मजबुक बनाने में मदद करता है यदि आप हडियों की समस्या से परसान है जैसे कि हडियों में कट कट की आवाज का आना या उटने और बैटने में गुटनों में दर्द का महसूस होना या फिर आपके बैक पॉन में दर्द होना जाद समस्याओं से यदि आप पहरसान है तो पिस्ता आपके लिए एक बहतर विकल्प है यदि आप अपने अहार में नियमित रूप से सामिल करते हैं तो हड़ियों के समस्याओं से आप नियाद पा सकते हैं पिस्ता खून की समस्या को दूर करने में मदद करता है दोस्तों यदि आप ठकान, कमजोरी, आईरन की समस्या या एनिमिया जिसी समस्या से पहरसान है या आपका वज़न नहीं बढ़ रहा है तो पिस्ता आपके लिए एक वहतर विकल्ब है क्योंकि पिस्ता में आईरन की भरफूर मात्रा पाई जाती है जो हमारे सरीर में खून की कमी यानि एनिमिया को दूर करने में मदद करता है साथी साथ यह हमारे सरीर में red blood cells यानी RBC को बढ़ाने में मदद करता है जिससे हमारे सरीर का hemoglobin level सुधरता है और हमारे सरीर में खून की समस्या दूर हो जाती है नमबर 14 पिस्ता anti-inflammatory का अच्छा सोर्स माना जाता है दोस्तों पिस्ता में anti-inflammatory गुड़ पाय जाते हैं जो सरीर में सूजन और दर्द को कम करने में मदद करते हैं साथी साथ यह जोडो का दर्द यह सूजन को रहा दिलाने में मदद करते हैं यह जोडो की दर्द की समस्या से परिषान हैं तो पिस्ता आपके लिए एक बहतर विकल्ब है इसे अपने आहार में अवस्य सममिल करें साथी साथ यह आपको अन्य किसी भी प्रकार की समस्या हो रही हो तो आप डाक्टर की सला से ही पिस्ते का सेवन करें नमबर 15 पिष्टा पिष्टा प्रजनन स्वास्त के लिए भी लाबदायक माना जाता है क्योंकि पिष्टा में जिंक और अन्य सारे पुसरत भरपूर मातरा में पाये जाते हैं जो प्रजनन स्वास्त के लिए लाबकारी होते हैं खास करिया पूर्सों और मैलाओं दोनों के लिए बेहतर होता है क्योंकि यह सरीर में हार्मोन बैलेंस को बनाये रखने में मदद करता है जिसे हमारे प्रजनन स्वास्त में सुधार आता है अता हमें पिस्ते को अपने आहार में अवस्य सामिल करना चाहिए दोस्तों यह थे पिस्ता खाने के 15 अदूत फायले इस चोटे से ड्राइबूर में सिहत का खाजाना चीपाया है अगर आप हो जाना सिमित मात्रा में पिस्ता का सेवन करते हैं इससे आपको कई सारे स्वास्ता मिल सकते हैं लेकिन याद रखे किसी भी चीज की आति आपको नुक्षान पहुचा सकती है इसलिए पिस्ते को सही मात्रा में ही खाना चाहिए जिससे आप हमेशा स्वास्त रहे हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें साथी साथ सब्सक्राइब करें आपको बाद बाद आपको हमेशा देने को सही मात्रा में है